हेलो दोस्तों, नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Large cap mutual fund HDFC top 100 mutual fund का आज हम रिव्यू करने वाले हैं। हर बार की तरफ फोकस रहेगा डेटा पर और उसको हम बहुत ही सिंप्लीफाई करके इस वीडियो में लाए हैं दोस्तों। तो हम लोग यहाँ पर पाँच चीजों को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले फंड के बारे में हम डिस्कस करेंगे, इसकी एनएवी क्या चल रही है लेटेस्ट वो हम बताएँगे, फंड ने कैसा परफॉर्मेंस दिया है पिछले कुछ सालों में, कुछ महीनों में, वो हम बताएँगे। रिस्क के बारे में समझेंगे दोस्तों। ये रिस्क ऐसी चीज है जिस पर बहुत सारे इन्वेस्टर्स लोग का ध्यान नहीं जाता, सिर्फ रिटर्न और परफॉर्मेंस पर जाता है, लेकिन रिस्क को भी जानना बहुत ही जरूरी है, उसको हम समझेंगे। पोर्टफोलियो अपडेट्स देखेंगे, हो सकता है कुछ नए स्टॉक के आइडियाज भी आपको आ जाए, और लास्ट में वर्डिक्ट कि ये फंड आपके लिए सही है या नहीं है। तो दोस्तों ये है लेटेस्ट एनएवी 9 अप्रैल तक की। अगर डायरेक्ट प्लान अगर आपने लिया है HDFC top 100 का तो 607.5 है और ग्रोथ प्लान 576.1। तो दोस्तों ग्रोथ प्लान में जनरली थोड़ा सा कॉस्ट हाई रहता है, क्योंकि यहाँ पर जो भी डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं तो उनका भी कॉस्ट ऐड होता है। तो ये एक तरीके से प्रोफेशनली हम कह सकते हैं कि मैनेज होता है, लेकिन डायरेक्ट इन्वेस्टिंग आप खुद करते हैं, डायरेक्टली करते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर कॉस्ट थोड़ा सा कम रहता है। अब इंसेप्शन की बात करें तो अक्टूबर 11 1996, मतलब इस फंड ने 24 साल से ज्यादा का एक सफर तय किया हुआ है, तो बहुत ही लॉन्ग टर्म इस फंड की एक हिस्ट्री रही है। 18,660 करोड़ का ये एनएवी है, जो कि बहुत ही बड़ा माना जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज इस फंड को लेकर जो है वो है मिस्टर प्रशांत जैन, जो कि इसके फंड मैनेजर है। और आप देखिए फंड मैनेजर है जून 2003 से, लगभग 18 साल होने आए हैं। ऐसे बहुत ही कम फंड मैनेजर होते हैं जितने, जिन्होंने इतने लॉन्ग टर्म, टर्म तक सर्वाइव किया होता है। अब फंड किसको बीट करने की कोशिश कर रहा है? निफ्टी 100 टीआरआई को। तो अब देखते हैं कि फंड ने बीट किया है या नहीं किया है। तो ये है रिटर्न्स। अब देखिए ये है 9 अप्रैल तक के रिटर्न, ये वैल्यू रिसर्च से हमने डेटा लिया है। देखिए बीएसई 100 के साथ और large cap के साथ हम कंपेयर करेंगे। दोस्तों बहुत ही सिंपल डेटा है, यहाँ पर इतने नंबर देख के हमको कहीं पर भी कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए अगर आप जनवरी 1 2021 से आप देखें तो फंड ने 8.91% रिटर्न दिया है, और वहीं पर बीएसई ने 7.0 और यहाँ पर इक्विटी ने 6.92, मतलब फंड ने अगर 2021 की बात करें तो बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। छह महीनों की बात करें तो आप देखिए फंड ने 30.82% रिटर्न दिया है, और वहीं पर बीएसई ने 26% और large cap ने 26% रिटर्न दिया है। तो अगर हम शॉर्ट टर्म में देखें तो यहां पर फंड अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में फंड थोड़ा सा अंडर परफॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए सात साल का रिटर्न है 12.77 परसेंट, तो अगर बीएसई में ही अगर आपने पैसा लगा दिया होता तो साढ़े तेरह परसेंट रिटर्न मिलता और large cap as a category जो है उन्होंने 13.7 परसेंट, तो फंड लगभग एक परसेंट से एक अंडर परफॉर्म कर रहा है। पांच साल में भी अगर आप देखेंगे तो 14.5 परसेंट का रिटर्न है और आप बीएसई को देखिए तो वन परसेंट से ज्यादा का रिटर्न है, large cap का भी उतना ही रिटर्न है। तो एक चीज है, लॉन्ग टर्म में इस फंड ने थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस दिखाया, लेकिन एक अच्छी चीज क्या है कि फंड अभी शॉर्ट टर्म में पिछले छह महीनों में इस फंड ने गति पकड़ी है और मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि क्यों ऐसा हुआ भी है, क्योंकि फंड मैनेजर का जो स्टाइल है उसके हिसाब से ये मैच करता है और मार्केट उस हिसाब से अभी चल रही है, तो वो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा दोस्तों। आगे जाए दोस्तों, उससे पहले आपके पास अभी भी म्यूचुअल फंड में आपने इन्वेस्ट नहीं किया है तो आप डीमैट अकाउंट से डायरेक्टली भी आप म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और उसके लिए कोई ब्रोकिंग फी भी नहीं लगेगी। नीचे हमने लिंक दी हुई है Leading brokerages की, जहां आप डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं और आप अपना कॉस्ट भी बचा सकते हैं इन्वेस्टमेंट के समय में। अब दोस्तों रिस्क को समझ लेते हैं। यहाँ शार्पे रेशियो, हमारे जो पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उनको मैंने शार्पे रेशियो को बहुत ही डिटेल में बताया है। यहाँ जस्ट हिंट दे दूं, जनरली शार्पे रेशियो कैटेगरी या इंडेक्स से ज्यादा होना चाहिए, तो इसका कितना है 0.3 है, जबकि कैटेगरी और इंडेक्स का ज्यादा है 0.4 और 46 है। तो इसका मतलब है फंड ने शार्पे रेशियो में बीट नहीं किया है, यहां नेगेटिव है। और स्टैंडर्ड डेविएशन में हम कह सकते हैं कि स्टैंडर्ड डेविएशन कम होना चाहिए, तो स्टैंडर्ड डेविएशन यहां पर हम देख लेते हैं। यहां कैटेगरी इंडेक्स का 21 है, 21.8 है, 22 है और फंड का 23 है। तो रिस्क में कहीं ना कहीं फंड पीछे चल रहा है, स्टैंडर्ड डेविएशन इसका ज्यादा भी है। दोस्तों हम एक सीरीज भी चालू कर रहे हैं, एक फ्री ई बुक हम तैयार कर रहे हैं, इन सब कॉन्सेप्ट्स को बहुत ही सिंपल वे में आपके लिए हम रेडी कर सके दोस्तों। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए, बिल्कुल फ्री ई बुक रहेगी, कुछ दिनों में हम उसकी लिंक भी शेयर कर देंगे दोस्तों। अब अपसाइड कैप्चर रेशियो है, समझ लीजिए मार्केट 100 पॉइंट ऊपर जाती है जो इंडेक्स है, तो कैटेगरी 90 पॉइंट ऊपर जाती है, तो फंड 98 पॉइंट ऊपर जाता है, तो ये एक तरीके से अच्छा है। लेकिन अगर मार्केट गिरती है 100 पॉइंट तो फंड 113 पॉइंट गिरता है। तो चढ़ती मार्केट में फंड परफॉर्म कर रहा है, लेकिन गिरती मार्केट में परफॉर्म थोड़ा सा नहीं कर पा रहा है। तो दोस्तों ये तीन साल का डेटा है जो हमने मॉर्निंग स्टार से लिया हुआ है। तो इसके हिसाब से अगर हम देखें तो फंड रिस्क ज्यादा ले रहा है और जो रिटर्न की भी अगर हम बात करें तो एवरेज रिटर्न है, तो इसको आपको ध्यान में जरूर रखना है।
अब पोर्टफोलियो को हम समझ लेते हैं। देखिए पोर्टफोलियो में टोटल 54 स्टॉक्स है देखिए, और प्राइस अर्निंग रेशियो है 15.74। तो यहाँ पर मैं आपको वैल्यू के बारे में बताऊँ कि प्रशांत जैन साहब generally as a fund manager value investing को प्रिफर करते हैं। पीएसयूज या जो गवर्नमेंट स्टॉक्स हैं वो आपको इनके पोर्टफोलियो में बहुत देखने को मिलेंगे। अभी मैं आपको पोर्टफोलियो भी दिखाऊँगा थोड़ी देर में टॉप 10 स्टॉक के। तो प्राइस अर्निंग रेशियो इसका 15.74 है, जबकि निफ्टी का 33 के आसपास है, कंसोलिडेटेड अब तो डेटा आ गए हैं, तो उसके हिसाब से बहुत ही एक सस्ते में ये फंड मिल रहा है। लेकिन स्टॉक्स भी जो है बिल्कुल वैल्यू जोन में है या वो वैल्यू ट्रैप है, वो बता पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ये एक चीज है फंड मैनेजर साहब की। लेकिन फंड मैनेजर साहब ने, प्रशांत जैन साहब ने इतने सालों सर्वाइव भी किया है, तो लॉन्ग टर्म में उनके फंड ने रिटर्न दिया ही है। शॉर्ट टर्म में बहुत बड़ा पेन रहा है, 2018-19 में इससे भी खराब हालत थी इस फंड की। लेकिन अभी हम मार्केट में देख रहे हैं कि वैल्यू स्टॉक्स जो है, चाहे वो पीएसयूज हो या फिर दूसरे टाइप की जो कंपनीज हो, वो अभी साइक्लिकल कंपनीज जो हैं वो अभी परफॉर्म करना उन्होंने शुरू किया है। अब देखिए टॉप 10 स्टॉक्स पर बहुत ज्यादा फोकस है, क्योंकि 53% टॉप 10 स्टॉक्स का टोटल है, तो ये टॉप 10 स्टॉक्स भी आपको हम बता देंगे। अब फंड ने नए क्या-क्या स्टॉक अभी ऐड किए हैं। ICICI Lombard General Insurance, ICICI Prudential Life, Hindustan Aeronautics, Tata Communication, तो ये कुछ नाम है। और यहाँ पर एक चीज ध्यान रखनी है कि अभी इन्होंने ऐड ही किया है, हो सकता है कि बाद में वो बेच भी दे या फिर ट्रिम कर दे स्टेक, तो देखना पड़ेगा कि कैसा फंड मैनेजर आगे काम कर रहे हैं। लेकिन ये कुछ स्टॉक है जहाँ ऑलरेडी ये पोर्टफोलियो में थे और खरीदारी की है, जैसे टीसीएस है, एसबीआई लाइफ है, टेक महिंद्रा है, विप्रो है, जहाँ पर उन्होंने स्टेक को और ज्यादा ऐड किया है। ये है टॉप 10 स्टॉक्स कौन से हैं। देखिए एचडीएफसी बैंक है 8.46%, आईसीआईसीआई बैंक है, एसबीआई है, तो टॉप के जो तीन नाम आप देख सकते हैं पूरा बैंकिंग के ही हैं दोस्तों। फिर है आईटी में इंफोसिस, फिर कंस्ट्रक्शन में है एलएनटी, फिर है आईटीसी एफएमसीजी में, फिर एचडीएफसी लिमिटेड, ऐसे कहे तो एचडीएफसी लिमिटेड पेरेंट ही है एचडीएफसी एएमसी का, एचडीएफसी बैंक का, एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस का उसका। फिर रिलायंस, रिलायंस को एनर्जी में है, लेकिन अब रिलायंस एनर्जी के बाद टेलीकॉम में भी आ गई है, रिटेल में भी आ गई है। फिर एक्सिस बैंक है और 10वें नंबर पर एनटीपीसी है दोस्तों। तो आप एक चीज यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे एसबीआई हो गया या फिर लार्सन एंड टूब्रो, आईटीसी हो गया, एनटीपीसी हो गया, तो ये सब स्ट्रांग बिजनेसेस तो है ही, लेकिन हमने थोड़ा बहुत यहाँ पर रिटर्न नहीं देखा है। एक वैल्यू जोन में ये स्टॉक्स एक तरीके से ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं दोस्तों।
लास्ट में वर्डिक्ट दोस्तों, किसी भी म्यूचुअल फंड को आप लेते हैं तो कभी भी तीन महीना छह महीने का व्यू नहीं रखिए। ये इंट्राडे ट्रेडिंग जैसा या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग जैसा नहीं होता। यहाँ कम से कम तीन से पांच साल देना ही चाहिए, तो उस चीज को आपको पहले ही ध्यान में रखना है, चाहे वो कोई भी फंड हो। अब देखिए, फंड मैनेजर साहब मिस्टर प्रशांत जैन बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है, तो वहां पर आप भरोसा कर सकते हैं। उनके दूसरे भी जो फंड है, HDFC बैलेंस्ड एडवांटेज है या फिर HDFC फ्लेक्सी कैप है, तो वहां पर भी आपने देखा होगा कि अंडर परफॉर्म उन्होंने किया हुआ है, लेकिन फंड मैनेजर साहब वैल्यू बायस्ड है, उसको आपको ध्यान में रखना होगा। अब देखिए, परफॉर्मेंस अब शुरू हुआ है आना, क्योंकि अब वैल्यू स्टॉक्स चल रहा है। जो भी हमने नाम देखे जैसे लार्सन एंड टूब्रो हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया, आईसीआईसीआई बैंक, तो इन लोगों ने अभी परफॉर्म करना शुरू किया हुआ है। अब वैल्यू पर है तो आपको यहां पर ध्यान देना है कि मोमेंटम वाले स्टॉक यहां पर नहीं मिलेंगे, जैसे एवेन्यू सुपरमार्ट, जैसे डी मार्ट हो गया, तो ये सब मोमेंटम स्टॉक होते हैं, मार्केट में चल रहे हैं तो फिर वो चलते रहते हैं, तो मोमेंटम यहां पर नहीं मिलेंगे। इसीलिए आपको प्राइस अर्निंग इस जो फंड की बहुत ही कम देखने को आपको मिली हुई थी। लास्ट में आपको अपना एसेट एलोकेशन और रिस्क को ध्यान में रखना है। रिस्की इन्वेस्टर के लिए ही है ये फंड, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए ही है फंड। अगर आपकी उम्र 50 से ज्यादा है या फिर रिटायरमेंट को अगर आप अप्रोच कर रहे हैं तो फिर इक्विटी म्यूचुअल फंड रिस्की हो जाएंगे। आपका कम से कम पांच साल का तो एक तरीके से आपको होराइजन रखना ही चाहिए। लेकिन अगर आप इन्वेस्टिंग शुरू ही कर रहे हैं और लॉन्ग टर्म का एक व्यू ले रहे हैं तो फिर इस फंड में आप और ज्यादा स्टडी कर सकते हैं, अपने रेडार में रख सकते हैं। पॉजिटिव में फंड मैनेजर एक्सपीरियंस्ड है, फंड हाउस का बहुत नाम है और अब परफॉर्मेंस वैल्यू फंड्स का शुरू भी हुआ है, तो अगले तीन छह महीनों में थोड़ा बहुत और यहां पर जो रिटर्न्स है और अच्छे देखने को मिल सकते हैं। रिस्क रिस्क तो दोस्तों है ही, इक्विटी है तो कुछ भी हो सकता है, हमको नहीं पता कल क्या होगा, मार्केट का क्या किस तरह से रिएक्शन रहेगा। दूसरी रिस्क ये है कि वैल्यू फंड या पीएसयूज में अभी भी इन्वेस्टर्स को इंटरेस्ट नहीं आया तो फिर शायद वो लोग और अंडर परफॉर्म कर सकते हैं, तो ये सब रिस्क तो है ही दोस्तों। उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी दोस्तों। आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड के जो प्लेटफॉर्म्स हैं, डीमैट अकाउंट से आप डायरेक्ट ओपन भी कर सकते हैं, हमने नीचे लिंक भी दी हुई है दोस्तों। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एकदम एक सीरीज आ रही है हम लोग large cap mutual funds की, तो मुझे पूरा उम्मीद है आपको बहुत ही मजा आएगा देखने में दोस्तों। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you very much दोस्तों।